अथ वैकृतिकं रहस्यम् ऋषिरुवाच ॐ त्रिगुणा तामसी देवी सात्विकी या त्रिधोदिता सा शर्वा चण्डिका दुर्गा भद्रा भगवतीर्यते। एक ऋषि कहते हैं, राजन, पहले जिन सत्वप्रधाना त्रिगुणमयी महालक्ष्मी के तामसी आदि भेद से तीन स्वरूप बतलाए गए, वे ही शर्वा, चंडिका, दुर्गा, भद्रा और भगवती आदि नामों से कही जाती हैं। एक योगनिद्रा हरेरुक्ता महाकाली तमोगुणा मधुकैटभ नाशौथिया तुष्टावम्बुजासनः। दो तमोगुणमयी महाकाली भगवान विष्णु की योगनिद्रा कही गई है। मधु कैटभ का नाश करने के लिए ब्रह्मा जी ने जिनकी स्तुति की थी, उन्हीं का नाम महाकाली है। दो दशवक्त्रा दशभुजा दशपादांजन प्रभा विशाल्या राजमाना त्रिंशलोचनमाल्या। तीन उनके दस मुख, दस भुजाएं और दस पैर हैं। वे काजल के समान काले रंग की हैं तथा तीस नेत्रों की विशाल पंक्ति से सुशोभित होती हैं। तीन स्फुरदशंदनष्ट्रा सा भीमरूपापी भूमिप रूपसौभाग्यकांतिना सा प्रतिष्ठा महाश्रिया। चार भूपाल उनके दांत और दाढ़ें चमकती रहती हैं। यद्यपि उनका रूप भयंकर है, तथापि वे रूप, सौभाग्य, कांति एवं महती संपदा की अधिष्ठान, प्राप्तिथान है। चार खग्बांगदाशुचकृष्णखभूषुण्डिभूत परिघन कार्मुका शीर्ष निश्चयोद्रुधीरन दधौ। पांचवे अपने हाथों में खड्ग, बाण, गदा, शूल, चक्र, शंख, भूषुंडी, परिघ, धनुष तथा जिससे रक्त चूता रहता है, ऐसा कटा हुआ मस्तक धारण करती हैं। पांच अशा सा वैष्णवी माया महाकाली दुरत्यया आराधिता वशीकुर्यात पूजा कर्तुश्चराचरम। छह महाकाली भगवान विष्णु के दुस्तर माया है। आराधना करने पर ये चराचर जगत को अपने उपासक के अधीन कर देती है। छह सर्वदेव शरीरभ्यो याविर्भूतामित प्रभा त्रिगुणा सा महालक्ष्मी साक्षान महिषदिनी। सात संपूर्ण देवताओं के अंगों से जिनका प्रादुर्भाव हुआ था, वे अनंत कांति से युक्त साक्षात महालक्ष्मी हैं। उन्हें ही त्रिगुणमयी प्रकृति कहते हैं तथा वे ही महिषासुर का मर्दन करने वाली हैं। सात श्वेतान्ना नीलभुजा सुश्वेतस्तनमंडला रक्तमध्या रक्तपादा नीलंघोरुरुंदा। आठ उनका मुख गोरा, भुजाएं श्याम, स्तनमंडल अत्यंत श्वेत, कटिभाग और चरण लाल तथा जंघा और पिंडली नीले रंग की हैं। अजेय होने के कारण उनको अपने शौर्य का अभिमान है। आठ सुचित्र जघना चित्रमाल्याम्बर विभूषणा चित्रानुलेपना कांतिरूप सौभाग्यशालिनी। नौ कटी के आगे का भाग बहुरंगे वस्त्र से आच्छादित होने के कारण अत्यंत सुंदर एवं विचित्र दिखाई देता है। उनकी माला, वस्त्र, आभूषण तथा अंगराग सभी विचित्र हैं। वे कांति।
रूप और सौभाग्य से सुशोभित हैं। नौ अष्टादश भुजा पूज्या सा सहस्रभुजा सती आयुधान्यत्र वक्ष्यन्ते। दक्षिणाधः क्रमात् दस यद्यपि उनकी हजारों भुजाएं हैं तथापि उन्हें अठारह भुजाओं से युक्त मानकर उनकी पूजा करनी चाहिए। अब उनके दाहिनी ओर के निचले हाथों से लेकर बाईं ओर के निचले हाथों तक में क्रमशः जो अस्त्र हैं उनका वर्णन किया जाता है। दस अक्षमाला च कमल बाणों से कुलिश गदा चक्रम त्रिशूल परशु शंखो घंटा च पाशकः ग्यारह शक्तिदण्डश्चर्म चाप पानपात्रं कमण्डलु अलङ्कृतभुजाम्भिरायुधः कमलासनं बारह सर्वदेवमयीमीशान महालक्ष्मीमिमां नृप पूजयेत् सर्वलोकाना स देवाना प्रभुर्भवेत्। तेरह अक्षमाला कमल बाण खड्गा वज्र गदा चक्र त्रिशूल परशु शंख घंटा पाश शक्ति दंड चर्म ढाल धनुष पानपात्र और कमंडलु इन आयुधों से उनकी भुजाएं विभूषित हैं। वे कमल के आसन पर विराजमान हैं, सर्वदेवमयी हैं तथा सबकी ईश्वरी हैं। राजन, जो इन महालक्ष्मी देवी का पूजन करता है वो सब लोकों तथा देवताओं का भी स्वामी होता है। ग्यारह तेरह गौरी देहात्समुद्भूता या सत्विक गुणाश्रया साक्षात सरस्वती प्रोक्ता शुंभासुर निभिनी। चौदह जो एकमात्र सत्वगुण के आश्रित हो पार्वती जी के शरीर से प्रकट हुई थीं तथा जिन्होंने शुंभ नामक दैत्य का संहार किया था, वे साक्षात सरस्वती कही गई हैं। चौदह दधौ चाष्टभुजा बाणमुसले शूल चक्रभूत शंख घंटा लांगल च कार्मुक वसुधाधिप। पंद्रह पृथ्वीपते उनके आठ भुजाएं हैं तथा वे अपने हाथों में क्रमशः बाण मुशल शूल चक्र शंख घंटा हल एवं धनुष धारण करती हैं। पंद्रह अश संपूजिता भक्त्या सर्वज्ञत्वं प्रयच्छति निशुंभमथिनी देवी शुंभासुर निभिनी। सोलह ये सरस्वती देवी जो निशुंभ का मर्दन तथा शुंभासुर का संहार करने वाली हैं, भक्तिपूर्वक पूजित होने पर सर्वज्ञता प्रदान करती हैं। सोलह इत्युक्तानि स्वरूपाणि मूर्तिना तव पार्थिव उपासह जगन्मातो पृथगासा निशा में। सत्रह राजन, इस प्रकार तुमसे महाकाली आदि तीनों मूर्तियों के स्वरूप बतलाए। अब जगन्माता महालक्ष्मी की तथा इन महाकाली आदि तीनों मूर्तियों की पृथक पृथक उपासना श्रवण करो। सत्रह महालक्ष्मीर्यदा पूज्या महाकाली सरस्वती दक्षिणोत्तरयोः पूज्ये पृष्ठतो मिथुनत्रयम। अठारह जब महालक्ष्मी की पूजा करनी हो तब उन्हें मध्य में स्थापित करके उनके दक्षिण और वाम भाग में क्रमशः महाकाली और महासरस्वती का पूजन करना चाहिए और पृष्ठ भाग में तीनों युगल देवताओं की पूजा करनी चाहिए। अठारह विरंची स्वर्या मध्ये रुद्रो गौर्या च दक्षिणे वामे लक्ष्म्या हृषिकेशः पुरतो देवतात्रयम। उन्नीस महालक्ष्मी के ठीक पीछे मध्य भाग में सरस्वती के साथ ब्रह्मा का पूजन करे, उनके दक्षिण भाग में गौरी के साथ रुद्र की पूजा करे तथा वाम भाग में लक्ष्मी सहित विष्णु का पूजन करे। महालक्ष्मी आदि तीनों देवियों के सामने निम्नांकित तीन देवियों की भी पूजा करनी चाहिए। उन्नीस अष्टादश भुजा मध्ये वामे चास्या दशान्ना दक्षिणेष्टभुजा लक्ष्मी महतीति समर्चयेत। बीस मध्यस्थ महालक्ष्मी के आगे मध्य भाग में अठारह भुजाओं वाली महालक्ष्मी का पूजन करे। उनके वाम भाग में दस मुखों वाली महाकाली का तथा दक्षिण भाग में आठ भुजाओं वाली महासरस्वती का पूजन करे। बीस अष्टादश भुजा चैष यदा पूज्या नराधिप दशान्ना चाष्टभुजा दक्षिणोत्तरयोस्तदा। इक्कीस कालमृत्यु च संपूज्य सर्वारिष्ट प्रशान्त्ये यदा चाष्टभुजा पूज्या शुंभासुरनिभिनी। बाईस नवास्याः शक्त्या पूज्यस्तदा रुद्रविनायको नमो देव्या इति स्तोत्रैर्महालक्ष्मी समर्चयेत। तेईस राजन, जब केवल अठारह भुजाओं वाली महालक्ष्मी का अथवा दशमुखी काली का या अष्टभुजा सरस्वती का पूजन करना हो, तब सब अरिष्टों की शांति के लिए इनके दक्षिण भाग में काल की और वाम भाग में मृत्यु की भी भली भांति पूजा करनी चाहिए। जब शुंभासुर का संहारा करने वाली अष्टभुजा देवी की पूजा करनी हो, तब उनके साथ उनकी नौ शक्तियों का और दक्षिण भाग में रुद्र एवं वाम भाग में गणेश जी का भी पूजन करना चाहिए। ब्राह्मी, माहेश्वरी, कौमारी, वैष्णवी, वाराही, नरसिंही, ऐन्द्री, शिवदूती तथा चामुंडा, ये नौ शक्तियां हैं। नमो देव्यै। तारांकन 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 इस स्तोत्र से महालक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए। इक्कीस तेईस अवतार त्रियाचाया स्तोत्र मंत्रास्तदाश्रया अष्टादशभुजा चैष पूज्या महेशदिनी। चौबीस महालक्ष्मी महाकाली सैव प्रोक्ता सरस्वती ईश्वरी पुण्यपापना सर्वलोक महेश्वरी। पच्चीस तथा उनके तीन अवतारों की पूजा के समय उनके चरित्रों में जो स्तोत्र और मंत्र आए हैं उन्हीं का उपयोग करना चाहिए। अठारह भुजाओं वाली महिषासुरमर्दिनी महालक्ष्मी ही विशेष रूप से पूजनीय हैं, क्योंकि वे ही महालक्ष्मी, महाकाली तथा महासरस्वती कहलाती हैं। वे ही पुण्य पापों की महेश्वरी तथा संपूर्ण लोकों की महेश्वरी हैं। चौबीस पच्चीस महिषात्करी यान पूजिता स जगत प्रभु पूजय जगता धात्री चंडका।
भक्तवत्सलाम 26 जिसने महिषासुर का अंत करने वाली महालक्ष्मी की भक्तिपूर्वक आराधना की है, वही संसार का स्वामी है। अतः जगत को धारण करने वाली भक्तवत्सला भगवती चंडिका की अवश्य पूजा करनी चाहिए। छब्बीस अर्घ्याभिर्नकारगंधपुष्पैस्थाष्टय धूपैर्दीपैश्चन्ग नैवेद्यैर्ननाभक्ष्य समन्वितैः सत्ताईस रुधिराक्तेन बलिना मासेन सूर्या नृप बलेमांसादिपूजेयम् विप्रवर्ज्या मयेरिता तेषां किल सुरामासर्नोक्ता पूजा नृप क्वचित् प्रणामाचमनीयेन चन्दनन् सुगन्धिना अट्ठाईस सकर्पूरैश्च ताम्बूलैर्भक्तिभावसमन्वितैः वामभागे गतो देव्याश्चिन्शीर्ष महासुरम् उनतीस पूजयेन् महिष यान प्राप्त सायुज्यमीशया दक्षिणे पुरतः सिंह समग्रं धर्ममीश्वयर तीस वाहन पूजय देव्या धृत यान चराचरम कुर्यत्स्तवनं धीमांस्तस्या एकागमांस इकतीस ततः कृताञ्जलिर्भूत्वा स्तुवित चरितैरिमया एकेन वा मध्यमेन न केनेतर्योरे बत्तीस चरितार्धः तु न जपेत् जप छिद्रं वाप्नुयात् प्रदक्षिणानमस्कारान् कृत्वा मूर्ध्नि कृताञ्जलिः तैंतीस क्षमापेत् जगधात्री मुहुर्मुहूर्तन्दृतः प्रतिश्लोकं च जुहुयात् पायसं तिलसपिशा चौंतीस अर्घ्य आदि से आभूषणों से गंध पुष्प अक्षत धूप दीप तथा नाना प्रकार से भक्ष्य पदार्थों से युक्त नैवेद्यों से रक्तसिंचित बलि से मांस से तथा मदिरा से भी देवी का पूजन होता है। तारांकन राजन बलि और मांस आदि से की जाने वाली पूजा ब्राह्मणों को छोड़कर बताई गई है। उनके लिए मांस और मदिरा से कहीं भी पूजा का विधान नहीं है। प्रणाम, आचमन के योग्य जल, सुगंधित चंदन, कपूर, तांबूल आदि सामग्रियों को भक्तिभाव से निवेदन करके देवी की पूजा करनी चाहिए। देवी के सामने बाएं भाग में कटे मस्तक वाले महादैत्य महिषासुर का पूजन करना चाहिए, जिसने भगवती के साथ सायुज्य प्राप्त कर लिया। इसी प्रकार देवी के सामने दक्षिण भाग में उनके वाहन सिंह का पूजन करना चाहिए, जो संपूर्ण धर्म का प्रतीक एवं षड्विध ऐश्वर्य से युक्त है। उसी ने इस चराचर जगत को धारण कर रखा है। तदनंतर बुद्धिमान पुरुष एकाग्रचित हो देवी की स्तुति करे, फिर हाथ जोड़कर तीनों पूर्वोक्त चरित्रों द्वारा भगवती का स्तवन करे। यदि कोई एक ही चरित्र से स्तुति करना चाहे तो केवल मध्य चरित्र के पाठ से कर ले, किंतु प्रथम और उत्तर चरित्रों में से एक का पाठ न करे। आधे चरित्र का भी पाठ करना मना है। जो आधे चरित्र का पाठ करता है उसका पाठ सफल नहीं होता। पाठ समाप्ति के बाद साधक प्रदक्षिणा और नमस्कार कर तथा आलस्य छोड़कर जगदम्बा के उद्देश्य से मस्तक पर हाथ जोड़े और उनसे बारंबार त्रुटियों या अपराधों के लिए क्षमा प्रार्थना करे। सप्तशती का प्रत्येक श्लोक मंत्र रूप है, उससे तिल और घृत मिली हुई खीर की आहुति दे। सत्ताईस चौंतीस जुहुयात स्तोत्र मंत्रवा चंडिकायै शुभन हवे भूयो नंपदर्देवी पूजया सुमाहितः। पैंतीस अथवा सप्तशती में जो स्तोत्र आए हैं उन्हीं के मंत्रों से चंडिका के लिए पवित्र हविष्य का हवन करे। होम के पश्चात एकाग्रचित हो महालक्ष्मी देवी के नाम मंत्रों को उच्चारण करते हुए पुनः उनकी पूजा करे। पैंतीस प्रयतः प्रांजलिः प्रहवः प्रणमयारोप्य चात्मनि सुचिरा भाव्येदिशा चंडिका तन्मयो भवेत्। छत्तीस तत्पश्चात मन और इंद्रियों को वश में रखते हुए हाथ जोड़ विनीत भाव से देवी को प्रणाम करे और अंत करण में स्थापित करके उन सर्वेश्वरी चंडिका देवी का देर तक चिंतन करे। चिंतन करते करते उन्हीं में तन्मय हो जाए। छत्तीस एवं यह पूजयेद् भक्त्या प्रत्यह परमेश्वरीं भुक्त्वा भोगा यथाकामं देवी सायुज्यमाप्नुयात्। सैंतीस इस प्रकार जो मनुष्य प्रतिदिन भक्तिपूर्वक परमेश्वरी का पूजन करता है वह मनोवांछित भोगों को भोगकर अंत में देवी का सायुज्य प्राप्त करता है। सैंतीस यो न पूजयते नित्यं चंडिका भक्तवत्सलां भस्मीकृत्यास्य पुण्यानि निर्दहेत परमेश्वरी। अड़तीस जो भक्तवत्सला चंडिका प्रतिदिन पूजन नहीं करता, भगवती परमेश्वरी उसके पुण्यों को जलाकर भस्म कर देती हैं। अड़तीस तस्मात् पूजय भूपाल सर्वलोकमहेश्वरीं यथोतेन विधानन चंडिका सुखमाप्स्यसि। उनतालीस इति वैकृतिकं रहस्यम् संपूर्णम। इसलिए राजन, तुम सर्वलोकमहेश्वरी चंडिका का शास्त्रोक्त विधि से पूजन करो, उससे तुम्हें सुख मिलेगा। तारांकन उनतालीस।